मुल्तानी फैमिना जहां, फैशन वहां, एक ही छट के नीचे विशाल शोगू, वो सभी ब्रांड जो आपको देते हैं खास पहचान आप उलेन, मेरट लड़की हूँ, लड़ सकती हूँ, यह सिफ यूवा वर्क को अपने साथ जोडने का नारा हो सकता है, लेकिन मेरट के हस्तनापूर विधान सवाचेतर में ऐसा चरितरात हो गया है कॉंग्रेस ने अर्चना गौतम को अपना प्रत्याशी बताया, तो जैसे बवाल खड़ा हो गया अर्चना गौतम फिल्मी का लाकार हैं, और उनके कुछ फिल्मों के सीन वारल करते हुए व्यक्तिगत कमेंट किये जा रहे हैं कुछ लोगों ने हस्तनापूर में अर्चना का पुतला भी फुका, आज फ्रस्ट बैट में अर्चना गौतम से सीधे इस मुद्धे बर बात की बात्चित में उनकी वेदना साफ ने जर आई, और यह संकल्प भी कि लड़की हों, लड़ सकती हों, देखे कहते हैं कि हस्तनापूर से जो भी पार्टी जीतती है, वही परदेश पर राज करती है, ऐसा एक लंबे अर्चे से होता चला रहा है, कॉंग्रेस ने एक प्रत्याशी को उता रहा है, बिल्कुल नई है, और जैसे ही उता रहा है, उतारने के साथ ही, तमाम तरेके के विवा उनके पुराने विवसाय को लेकर के हो चुके हैं, वहे बराबर कह रही हैं कि वहे लड़की है, लड़ सकती है, अब सीधे उनसे बात करेंगे, और पूस्ते हैं कि कैसे वहे इन आरूपों को या फिर जो उनको उनके मनोबर पर सीधे अटेक कर रहे हैं, किस तरह से उसका स उन्होंने महिलाओं को शशक्तिकरन बनाने के लिए ये जो नारा लगाया है कि लड़की हूँ लड़ सकती हूँ, तो मैं यही बोलना चाती हूँ कि ये जो नारा है, लड़की हूँ लड़ सकती हूँ, इसमें महिलाए आगे आ रही हैं और अपने हग के लड़ाए लड़ हाई दिखिए ट्रोल को है और हमने कीडिति हैं मच्बूर हो जाते हैं टो यह चीजे मेरे साथ ही तो मैंने कुछ एक्स्ट्रा चीज़ नहीं की, मैंने अपनी एक्टिंग की और जो मैंने एक्टिंग की वो भखुबी से मैंने निभाई है और आज मैं राजनीती में मैंने कदम रखाया तो मैं अपनी राजनीती करियर को बखुबी से निभाऊंगी, मैं जनता की सेवा करूंगी और जैसे कि मैं हस्तनापुर की बेटी हूँ, मैं वही पे पैदा हुई हूँ, वही पे बड़ी हुई हूँ तो मैं अपने जो मेरा गाओ है उसको मुझे विक्सिब शहर बनाना है राजनेतिक जंग में आप किस तरह कैसे दूसरे लोग का सामना कर रहे हैं और संगठन आपके साथ कितना खड़ा हुआ है आपके मेरा संगठन मेरे साथ है और यहां तक कि जिला संगठन भी मेरे साथ है और जो मेरे हसनापुर के जो ब्लॉक अद्यक्ष है नगर पालिका के अद्यक्ष है नगर अद्यक्ष है वो सभी मेरे साथ है क्योंकि देखी मैं एक बहुत चोटी हूं और मैं 26 साल की हूं, और चोटे के नाते सभी मेरे सभी भाई मेरे साथ जुड के चल रहे हैं, तो संघतन की अगर मैं बात करो तो वो मेरे सब सहयोग में है और यहा तक की जनता भी मेरे सहयोग में है. आपको कितना अर्शा हो चुगा है राजनिती मायखोई? मुझे मात तरव डेड़ से दो महिना हुआ है, मैंने 26 नवंबर को कॉंग्रेस पार्टी जोइन की थी मड़व अलग-अलग कई सारे संखन हैं जो आपको सीधे विरूद करते हैं आप क्या कहने चाहती हैं उनके लाद में देखिए पहली बात तो मैं यही बोलना चाहती हूँ उनको कि उनके घर में भी एक बेहन होगी, उनके घर में भी मम्मी होगी और अगर मैं अपनी बात करूँ तो मैं भी किसी की बेहन हूँ और मैं भी किसी की दोस्त हूँ और मैं भी किसी की बेटी हूं, तो अगर आप किसी लड़की पर ऐसा गलत शब्द का यूज कर रहे हैं, या उसको गलत बोल रहे हैं, जो गलत शब्द का प्रियोग कर रहे हैं, जिसे में बोलती हूं कि भायत शब्द का प्रियोग कर रहे हैं, यह उनको नहीं करना चाहिए, देखे एक लड़की की रिस्पेक्ट होती है और दूसरी चीज़ यह ए कि जब बाबा साफ ने ये बात बूली थी जब समिदान लिखा था उसमें साफ साफ लिख़ा था कि महिलाओं को रिस्पेक्ट हूनी चाहिए चाये वो डलित महिला हो चाहिए वो समाज की कोई भी महीला हो, तो मैं उसी भी आती हूँ, तो अगर कोई समाज की लोग मुझे ऐसा बोल रहे हैं, तो वो गलत कर रहे हैं, क्योंकि देखे, जो मैंने काम किया हूँ, मैंने अपनी एक्टिंग की, जो कि बाकी की लोग भी करते आए हैं, और मैं भी कर मैं अपने कारण विरूत कि लड़िया जा रहा है और आप ि आपने नहीं के लिएने नहीं चेंदध बोल ने सब्सकती हूँ ज्सक्यों नहीं आहें पकलिकर वां कर पैसे हैंbekन सब्सक्राओं कि नियुक्त आई ओम Frことgens येशन दू जकस्द पहस करणा परें में स्वाइब आप किसी के पढ़ा कर सकते हैं अगर आपने बडू आ, मुझे बताईए कि आप किसी के चरित्र का करा क्ढ़ा सकते हैं आप इतना गलत किसे बोलत आप किसी की बारे में जानते हैं आपको यह नहीं पता है मैंने कितना स्ट्रगल करके मैं यहां तक पहुची हूँ क्योंकि आपको मेरी रियल लाइफ दिख रही है मेरी रियल लाइफ नहीं देख रही है तो मैं सिर्फ यही बोलना चाहती हूँ कि अगर आपके पास थोड़ा टाइम है आप आईए और मेरे बारे में जानिये कि मैंने कितना स्ट्रगल करके मैं वहां तक पहुची हूँ और फिर आप अपना जो भी आप गलत बढ़ के यूज कर रहे हैं वो आप कर सकते हैं इस खबर में फिला लेतना ही है आप देख तेरी ये फार्स भाट टाइवे नमस्कार रपार